Hello guys, my name is Amit and आज वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ ola S one Pro के बारे में, जो कि मैंने आपने देखा होगा कि तीन चार दिन पहले एक वीडियो आई थी एंड मैंने आपको कम्युनिटी पोस्ट में बताया भी था कि मैं ola S one Pro ले रहा हूँ। तो भाई डिलीवरी का क्या एक एक्सपीरियंस था ना, मैंने इसके पहले जो वीडियो डाला था उसमें मैं सिर्फ एक बैकग्राउंड म्यूजिक पे वीडियो डाल दिया था, तो उसमें वो प्रॉपर डिटेल मिल नहीं पाई थी आप सबको, ठीक है। तो भाई मेरे काफ़ी दोस्त मुझसे भी पूछ रहे थे कि क्या क्या कैसा प्रोसेस रहता है एंड कैसे कैसे ऑर्डर करना है, ठीक है, एंड कितने दिन के बाद मिलता है, प्लस एंड उसके बाद बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होते हैं कि तुम ola S one Pro ही क्यों ले रहे हो। सारे क्वेश्चन मैं मतलब सोचा कि जब मेरे इतने दोस्त को क्वेश्चन है तो फिर आप सबको कितने सारे क्वेश्चंस होंगे ola S one Pro को लेके। एंड ऊपर से जब अभी जेन टू आया है तो क्या क्या प्रॉब्लम ठीक हो गई है, प्लस अभी तक मेरा जो लेने के बाद मैंने दो दिन इसको अच्छा से चलाया तो क्या एक्सपीरियंस था मेरा, पूरा इन डेप्थ बताने वाला हूँ, तो पूरे वीडियो का एंड तक देखना। सबसे पहली बात देखो, जब मैंने ola S one Pro लिया ना तो उन्होंने जब मैं बात करने गया कि कितने दिन में डिलीवरी मिलेगी तो उन्होंने बोला भाई हम लोग मैक्सिमम पंद्रह दिन लेते हैं डिलीवरी के लिए, ठीक है। बट मैंने उन्हें बोला था कि मुझे जल्दी दे सकते हो आप तो मैं लूँगा, नहीं तो फिर मैं अभी मतलब प्लान डिक कर दूँगा कि अभी नहीं लेना है मुझे। तो बट उन्होंने बोला कि एक हफ्ते रुक जाओ बस, आपको मिल जाएगा डिलीवरी एक हफ्ते के अंदर। बट आप मानोगे नहीं कि डिलीवरी कितना दिन में मिला है, मुझे डिलीवरी बस मिला है तीन दिन में, ठीक है। तो कैसे मिला है बताता हूँ मैं। सबसे पहले मैंने जाके पेमेंट कर दिया था पहले दिन, और उसी दिन रात में मुझे कॉल आ गया था रजिस्ट्रेशन के लिए। देखो दो कॉल्स आएंगे आपको, एक रजिस्ट्रेशन के लिए, एक फ्रेम इन का ओ टी पी आता है, ठीक है, तो उसके लिए दो कॉल्स आते हैं आपको। तो जिस दिन मैंने पेमेंट करा उसी दिन रात को ओ टी पी आ गया एंड उसी दिन मेरा रजिस्ट्रेशन हो गया, ठीक है। एंड फिर जब अगले दिन मैं ओला के शोरूम गया था बस ऐसे ही पूछने के लिए कि कितना टाइम लगेगा एंड बताने के लिए कि रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस हो चुका है तो अब उसका क्या टाइम लगता है। बट जब मैं उसके बाद अगले दिन शाम में गया तो उसी टाइम पर मेरा जो ola S one Pro था वो उस शोरूम में था, ठीक है, क्योंकि मुझे रजिस्ट्रेशन नंबर तो ऑलरेडी मिल चुका था गाड़ी का। एंड अगर आप पूछो कि गाड़ी रजिस्टर कहाँ की हुई है तो भाई वो जमशेदपुर झारखंड की हुई है, ठीक है। असल में मैं झारखंड से बिलोंग करता हूँ, जमशेदपुर सिटी है। एंड देखो यहाँ हर स्टेट का ना रजिस्ट्रेशन जो होता है वो अलग अलग होता है, मतलब हर प्राइस अलग अलग होता है, टैक्सेस अलग अलग होते हैं ऑन रोड प्राइस, ठीक है। तो बात यह है कि जो ऑन रोड प्राइस लगा है वो मैं तुम्हें एंड में बताता हूँ, बट सुनो उसके बाद हुआ क्या। तो फिर जैसे मैं रात में गया, उसके बाद मतलब शाम में जैसे मैं गया ओला का डिलीवरी लेने के लिए, वैसे ही उन्होंने बोला कि सर आप अगले दिन आके अपना स्कूटर ले जाना, आपका स्कूटर आ चुका है, बस हम लोग थोड़ा पूछ वूछ देंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ उन्होंने बोला एंड उसके बाद मैं चल गया, ठीक है। फिर मैं अगले दिन जब डिलीवरी लेने आया तो डिलीवरी तो वैसे मतलब आप सिंपली आते हो, अपना गाड़ी लेते हो और फोटो खिंचा के चल जाते हो, बस that's it, और कोई प्रोसेस है नहीं। ऊपर से कपड़ा उठाने वाला वो सारा कुछ नहीं जो पेट्रोल इंजन में होता है, जैसे होंडा वगैरह सब डिलीवरी करते हैं चाबी पकड़ा के, वैसा कुछ नहीं है इसमें सीन, क्योंकि ऑब्वियसली चाबी है ही नहीं भाई ये गाड़ी में। सारे तो features and ton of features भरे हुए हैं, वो भी मैं आगे बात करूँगा क्या क्या फीचर्स मुझे अच्छे लगे, ठीक है। तो सबसे पहले बात, तुम डिलीवरी लोगे एंड मुझे इसमें ख़राब चीज़ क्या लगा ना कि जो डिलीवरी जब तुम लेते हो भाई इन्होंने ठीक से पोंछ के नहीं दिया। मतलब मैंने डिलीवरी लेने के पहले कैमरा लेके पूरा वो एक तरफ सर सराउंड पूरा वीडियो ले लिया अच्छे से कि क्या, क्या कोई डेंट वेंट तो नहीं है या स्क्रैचेस वगैरह तो नहीं है या फिर कुछ पैनल गैप्स वगैरह ज़्यादा तो नहीं है। तो सारे वीडियोस तो आपने देखे होंगे, पहले वाले वीडियो में नहीं देखा होगा तो इसमें भी मैंने ऐड कर दिया उसको, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, मैंने देखा जब चार्जिंग पोर्ट खोला तो मैं देखा वहाँ पे डस्ट है, फिर जो एलॉयस थे उसमें भी डस्ट था, फिर कहीं ना कहीं थोड़ा थोड़ा जगह पे डस्ट था, मतलब कि जहाँ ये वेयर हाउस में रखा हुआ था वहाँ से डस्ट, मतलब जो डस्ट बैठ जाता है उनको इन्होंने ठीक से पोछा नहीं था, मतलब पॉलिश के नाम पे इन्होंने सिर्फ पोछ के दे दिया मुझे। तो ये थोड़ा सा एक अजीब चीज़ लगी मुझे, थोड़ा सा ध्यान दे सकते हो इसमें डिलीवरी के टाइम पे आप जब एक कस्टमर डिलीवर कर रहे हो, ठीक है, वो भी प्रो वाला वेरिएंट, ऐसा नहीं कि भाई तुमने कोई मिडिल वाला वेरिएंट लिया, जो भी वेरिएंट लिया हो ये आपकी तरफ से एक होता है छोटा सा जेस्चर जो आप अच्छे से स्कूटी को क्लीन करके साफ़ करके धो धा के अच्छे से दोगे तो एक अच्छा मतलब एक पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता है कस्टमर्स पे। एंड ठीक है, समझ रहे हो आप मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो ये जब मैं डिलीवरी लेके आ गया तो उन्होंने वहाँ पे बोला था मुझे कि आप घर जाके चार्ज कर लेना इसको हंड्रेड परसेंट, उसके बाद सारे मोड्स वगैरह चेक कर लेना, ठीक है, मतलब एक बार फुल चार्ज कर लेना जाके बैटरी को। तो वैसे ही क्या, मैं जब घर लेके आया तो उसके बाद फुल चार्ज कर लिया अपने ola S one Pro को, एंड उसके बाद फिर मैं लेके गया, ठीक है। एंड फिर मैंने सोचा कि वन ट्वेंटी किलोमीटर का पर आवर है इसका जो टॉप स्पीड है, तो क्यों ना मैं एक बार टेस्ट कर लूँ, ठीक है। तो भाई इसमें तीन चार मोड्स मिलते हैं, eco, normal, sports and hyper, ठीक है। तो हाइपर मोड में ये वन ट्वेंटी टच करता है, एंड गेस what, मैंने कितना टच किया, तो आपके भाई ने टच किया one twenty one kilometre per hour, मतलब वो कांटा वन ट्वेंटी से वन ट्वेंटी वन हल्का सा गया एंड फिर वन ट्वेंटी पे आ गया। तो एक मतलब थोड़ा सा विंड ब्लास्ट से मुझे, मतलब जो विंड था वो मेरे सपोर्ट में था, तो उसकी वजह से मे भी थोड़ा सा आपको मे भी मुझे थोड़ा सपोर्ट मिला, ठीक है। तो वन ट्वेंटी वन गया एंड भाई कोई बड़ी बात नहीं है बैटरी। और जो पिकअप है भाई लिटरली मुझे जो जीटी चलाने फिर आता ना, कॉन्टिनेंटल जीटी की आपने नाम सुना होगा, रॉयल एनफील्ड का जो बाइक है, सेम जैसा पिकअप उसमें आता है ना, सेम वही वही पिकअप मुझे उसमें दिखा है, मतलब एस वन प्रो में एकदम वही पिकअप है। मानता हूँ टॉप स्पीड उतना नहीं है बट पिकअप तो भाई वही है, ठीक है। तो स्कूटी तो चलाने में बहुत पावर है स्कूटी में, अगर आप नॉर्मल में चला रहे हो तो मतलब एनफ बाइक जैसा पावर आ जाता है। स्पोर्ट्स और हाइपर तो पूरा फन है एकदम उसका। नॉर्मल मोड में वही नॉर्मल बैटरी वाले स्कूटी जैसा चलता है एंड ये सारे कुछ था। उसके बाद देखो, अब आप पूछोगे कि तुमने ओला ही क्यों लिया, ठीक है। तो भाई ओला का लेने का रीज़न ये था ना कि जो प्राइस मैं पे कर रहा हूँ one lakh seventy five thousand मुझे पड़ा है ऑन रोड, तो जो मैं प्राइस पे कर रहा हूँ उसमें एथर की अगर तरफ जाऊँगा तो मुझे वो किलोमीटर का रेंज कम पड़ रहा है। मानता हूँ मुझे डिज़ाइन जो एथर का है ना वो काफ़ी ज़्यादा पसंद है, मतलब कभी कभी मैं इमेजिन करता हूँ कि एथर का बॉडी एंड ओला के फीचर्स अगर एक साथ आ जाएँ तो भाई क्या कमाल हो जाएगा, ठीक है। तो, तो इसलिए मेरे को एथर का डिज़ाइन बहुत ज़्यादा पसंद है, बट एथर के फीचर्स उतने अच्छे नहीं है बहुत, मतलब वो आपको एक अच्छा, मतलब एक ऐसा जो जैसे बड़े बुजुर्ग अगर चलाना चाहेंगे वो स्कूटी तो वो आराम से चला लेंगे, बट अगर उसमें आपको ज़्यादा रेंज चाहिए तो आपको बहुत ज़्यादा प्रीमियम पे करना पड़ता है। क्लोज टू मतलब झारखंड में तो ये वन पॉइंट नाइन तक पहुंच जाता है, ठीक है।
जो कि भाई बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है मुझे जहाँ तक लगता है। पेट्रोल स्कूटर तो सारे आ जाते हैं, इवन वन सिक्सटी सी सी के भी स्कूटर्स उसमें आ जाएंगे आराम से, जो कि एस वन प्रो का ही प्राइस में आ जाते हैं आराम से, ठीक है। तो इस वजह से मैंने ola S one pro लिया है। मानता हूँ थोड़ा जो मतलब मैंने सुना भी है कि इसका जो क्या बोलता हूँ सर्विस है, आफ्टर सर्विस, वो उतना अच्छा नहीं है भाई, बट ठीक है, मुझे ज़्यादा गाड़ी चलानी नहीं है, मैं एक्चुअली सिटी से बाहर ही रहता हूँ अपने, तो इस वजह से मैं ज़्यादा चलाता नहीं हूँ, ठीक है। तो अभी भी सौ किलोमीटर मैंने चलाया दो दिन में, उसके बाद से वो रखा ही हुआ है अभी। जब मैं उसके बाद जाऊंगा मार्च में घर, उसके बाद फिर आपको और वीडियोस मिलेंगे, ठीक है। एक दो मार्च को मैं घर जाऊंगा, उसके बाद आराम से फिर और वीडियोस आने वाले हैं। जितना भी आपका कमेंट है ना वो मुझे, मतलब जितना भी आपका क्वेश्चन है वो आप कमेंट कर दो मुझे कि इस पर वीडियो चाहिए, इस पर वीडियो चाहिए, क्योंकि भाई आपके भाई ने स्कूटर खरीदा है तो अब उसमें अच्छे से इन डेप्थ डिटेल में पूरा उसका जो रिव्यूज़ है वो बनेगा, ठीक है। एंड आपको पता ही है भाई, जब हम मिडिल क्लास लोग कोई चीज़ को ख़रीदते हैं तो फिर उसको अच्छे से इन डेप्थ टेस्ट करते हैं एंड उसके रिलेटेड आपको वीडियोस जो हैं अच्छे से मिलेंगी प्रॉपर एकदम।
तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना एंड सब्सक्राइब कर देना चैनल को। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस।